हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो का हमारा टॉपिक है रेफरेंस के अंदर हम बात करेंगे footnote की कि हम footnote के options कैसे use करते हैं। तो ये होता क्या है, जैसे ध्यान दीजिएगा, ये हमारा एक document बना हुआ है। इस document के अंदर मान लीजिए आपने ये जो word लिखा हुआ है टी डी एस, इसका मीनिंग एक्सप्लेन करना है page के एंड में कि ये टी डी एस होता क्या है। तो आपने अपना कर्सर इसके पीछे रखना है और ये इंसर्ट footnote के ऊपर जाना है। तो आप देखोगे यहाँ पे जहाँ टी डी एस लिखा हुआ था यहाँ पे वन अपने आप लिखा नजर आ रहा है और नीचे आपका कर्सर चला गया है एंड में, page के एंड में, और यहाँ पे आप अपना इसका मीनिंग लिख सकते हो, जैसे T D S means tax deducted at source. तो आप ऐसे इसका मीनिंग नीचे एक्सप्लेन कर सकते हो। यानी कहने का मतलब ये है कि आपने ऊपर जो मीनिंग लिखना था उसका नीचे लिख दिया है। इसको जो आपने नीचे मीनिंग लिखा है इसको बोलते हैं footnote लिखना। तो आप अपने document के अंदर कोई भी इंपॉर्टेंट word है जिसका मीनिंग नीचे एक्सप्लेन करना चाहते हैं page के एंड में, तब हम footnote का use करते हैं। जैसे हम यहाँ पे अपना कर्सर रख लेते हैं और यहाँ पे कर्सर रख के इंसर्ट footnote पे क्लिक करेंगे तो ये आप देखोगे इसने इसको वन कर दिया है, क्योंकि ये नंबरिंग जो देगा ये page के ऊपर जब आप footnote देते हो, जो footnote या आपका यानी कि जो word पहले होगा उसको वन देगा, जो footnote बाद में होगा उसको टू देगा। और ये देखिए इसने टी डी एस को ऑटोमेटिकली टू कर दिया क्योंकि इसका जो मीनिंग है वो बाद में आएगा और ये ऊपर इसके जो word है टर्नओवर, इसका मीनिंग पहले आना चाहिए क्योंकि ये word पहले आ रहा है आपके इस page के अंदर, तो इसको ये वन कर देगा। तो नीचे इसने वन के ऊपर हमें लिखना है टर्नओवर का meaning sale of the business. तो ऐसे हम क्या करेंगे, मीनिंग एक्सप्लेन कर सकते हैं। कई बार ऐसे कुछ वर्ड्स होते हैं जिनके मीनिंग हम एक्सप्लेन करना चाहते हैं, तो आपने इंग्लिश की बुक के अंदर भी कई बार इसको फॉलो किया होगा, कई वर्ड्स के मीनिंग नीचे लिखे होते हैं। तो ये देखिए टर्नओवर, इसके ऊपर अगर आप कर्सर लेके आओगे तो ये आपको बताएगा मीनिंग क्या इसके बारे में नीचे लिखा गया है। और अगर आप टी डी एस के ऊपर अपना कर्सर लेके आओगे ये बताएगा कि page के एंड में इसके बारे में क्या लिखा गया है। और ऐसे ही अगर आप इन footnotes के ऊपर जाना चाहते हो, मान लीजिए आपका ये page ओपन है और आप footnote को शो करना चाहते हो, तो ये option होती है शो footnotes, इसके ऊपर क्लिक कीजिए तो उस page के ऊपर जो आपने footnote दिए हुए हैं आपका कर्सर जंप करके सीधा footnotes के ऊपर चला जाएगा, यानी कि page के एंड में चला जाएगा अगर आप footnotes देखना चाहते हो। और अगर आप footnotes के अंदर मूव करना चाहते हो, जैसे मान लीजिए आपका कर्सर सबसे top पे पड़ा है और आप पहले footnote पे जाना चाहते हो, तो आपने यहाँ पे ये नेक्स्ट footnote की option है, नेक्स्ट footnote के ऊपर क्लिक करना है। तो आप देखोगे आपका कर्सर जंप करके डायरेक्टली ये footnote के ऊपर चला जाएगा पहले footnote पे। अगर आप फिर नेक्स्ट करोगे तो ये दूसरे footnote पे चला जाएगा, यानी कि अगर आप वन बाय वन कहाँ कहाँ पे आपने footnote दिए हैं उनके बीच में मूव करना चाहते हो तो नेक्स्ट footnote से आप मूव कर सकते हो और प्रीवियस footnote से पिछले footnote पे आ सकते हो, नेक्स्ट footnote से अगले footnote पे जा सकते हो। तो इस तरीके से हम ये प्रीवियस footnote और ये नेक्स्ट footnote का use करके पिछले और अगले footnote पे मूव कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया है कैसे हमने footnote के बीच में मूव करना है। और आगे बढ़ेंगे, आगे option है हमारे पास इसके अंदर insert end note. Insert end note का मतलब कि ये जो आपका document है, इस document के अंदर जो पेजेस हैं ये क्या करेगा, आखिरी page के ऊपर footnote इंसर्ट करेगा। एंड नोट का मतलब आखिरी page के ऊपर ये इंसर्ट करेगा। जैसे ये देखिए, ये एक word है, इसका मीनिंग मुझे एक्सप्लेन करना है, page के एंड पे नहीं करना। अगर page के एंड पे करना है तो इंसर्ट footnote पे क्लिक करना है। अगर आपको इंसर्ट करना है document के एंड पे, तब आपने इंसर्ट एंड नोट का use करना है। तो आप इंसर्ट एंड नोट पे क्लिक कीजिए। जैसे ही इंसर्ट एंड नोट पे क्लिक करोगे आप देखोगे कि आपका ये कर्सर नीचे सीधा डायरेक्टली जहां पे आपका ये document का आखिरी page है वहां पे कर्सर आ गया है। तो आप यहाँ पे उसका मीनिंग लिख सकते हो। चार्जेबल मींस क्या है, when expenses charge to P and L. तो ये मैंने वैसे ही अपनी तरफ से लिख दिया, आपको इसका मतलब समझने की जरूरत नहीं है। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आया। तो इस तरीके से आप ये एंड में footnote दे सकते हो। और अगर आप, यानी कि जिसको एंड नोट बोलते हैं, अगर आप इस एंड नोट्स पे जाना चाहते हो, आप मूव करना चाहते हो कि कहाँ पे आपने अपने इस document के अंदर एंड नोट दिया है, तो आप ये प्रीवियस के ऊपर जाइए तो ये आपको उस एंड नोट के ऊपर ले जाएगा जहां भी आपने एंड नोट दिए हैं। तो अभी हम आ, करके दिखाते हैं। जैसे हम सबसे पहले चलेंगे, सबसे top पे चलते हैं, तो वहां से हम मूव करेंगे कि हमने ये एंड नोट दिया कहाँ था, क्योंकि हमें तो याद नहीं कि कौन से page के ऊपर दिया था। तो आप अगर ये जानना चाहते हैं कि कौन से आपने page के ऊपर ये एंड नोट दिया था, तो आपने कर्सर सबसे top पे ले आना है। और उसके बाद अगर आप नेक्स्ट एंड नोट पे क्लिक करोगे तो ये देखिए जहां भी जिस page पे भी ये हमने फोर्थ page पे दिया था तो आपका कर्सर डायरेक्टली उस एंड नोट पे पहुंच गया है चार्जेबल, जहां पे हमने एंड नोट दिया था। तो ये फर्क होता है इंसर्ट एंड नोट और इंसर्ट footnote में। इंसर्ट footnote page के एंड में दिया जाता है और इंसर्ट एंड नोट document के एंड में दिया जाता है।